शद्धा मड़र केस में दिल्ली पुलेस 20 नवंबर को आरोपी आफ़ताप के परिवार की तलाश में मुंबई के नया नगर थानशेतर में पहुची बताये गया है कि आफ़ताप पुनावाला का पूरा परिवार फिलहाल लापता है वो मुंबई में ही रहते थे और इसी थानशेतर में रहते थे आफ़ताप का परिवार मुंबई के मीरा रोड इलाके में रहता था लेकिन जब से शद्धा के हत्या की ख़बर सामने आई है इस परलगातार दिल्ली पुलिस से एक्टिव है तब से आफ़ताप का पूरा परिवार लापता है परवार की अनुपस्थिती में दिल्ली पुलिस को क्या कुछ हासिल हुआ इसकी जानकारी अभी नहीं मिल पाई है आरोपी आफ्ताप पुनावाला का परिवार मुंबई के मीरा रोड इलाके में रहता था लेकिन शद्ध्धा की हत्या के बाद से पूरा परिवार गाय बताया जा रहा है दिल्ली पुलिस परवार को खोजने के लिए मुंबई पहुची हुई है हालांकि अब तक पुलिस के हाथों कोई ठोज सबूत नहीं लगा है मुंबई के नया नगर थाने शेतर में दिल्ली पुलिस पहुची हुई है और वहां भी अपनी जाच को बरकरार रखता हुआ है ताजा जानकरी के मुताबिक दिल्ली पुलिस को दो बैग में सबूत मिले हैं जिनकी जाच की जाएगी वहीं कुछ दिन पहले शद्धा वालकर की पिता विकास वालकर ने दावा किया था कि वह पहले महाराष्ट के वसई में आफताब पुनावाला के आबास पर गए थे लेकिन उनका अपमान किया गया था और आफताब के परिवार के सदस्तियों ने उन्हें दोबारा ना आने की चितावनी भी थी थी इसके बाद से वो लगातार परिवार से दूर थे और विकास वालकर ने इसके बाद कथित तौर पर अपनी वेटी को भी यह समझाने की कोशिश की थी कि वो आफताब से दूर रहें आफ़ताप के परिवार को लेकर तमाम संदिक्त परिस्तितिया इसके भी पैदा हो रही है क्योंकि अबल तो वो शद्धा की हत्या के बात से ही दापता है पुरा परिवार कहा है किसी को नहीं पता वहीं दूसी तरफ शद्धा की कुछ कथित वाट्सअप चैट्स भी सामने आई है इन वाट्सअप चैट्स की बाने तो शद्धा ने अपने कुछ दोस्तों से इस बात का जिक्र करा था कि आफ़ताप शद्धा के साथ मारफीट करता था श्रद्धा ने वाटसप चैट्स में जो श्रद्धा की बताई जा रही है और सोशल मीडिया पर तवाम मीडिया रिपोर्ट्स में लगतार सर्कुलेट हो रही है इन चैट्स में श्रद्धा ने अपने दोस्तों से कहा था कि आफ़ताब मेरे साथ मार बीट करता है इसकी वज़े से मेरी तवियत खराब है, मेरा बीपी लो है मैंने इसका जिक्र आफ़ताब के परिवार वालों से भी किया है और उनके दखल के बाद अब आफ़ताब ने कहा है कि सब ठीक हो जाएगा आफ़ताब के परिवार ने भी भरोसा दिलाया है कि सब ठीक होगा इसलिए अंदाजा लगाया जा सकता है कि शायत शद्धा लगातार आफ़ताब के परिवार वालों के भी संपर्क में रही होगी हरांकि इन सब बातों की अभी पुष्ट होना बागी है तमाम मीडिया रिपोर्ट से तमाम अने सूत्रों से जानकारिया चंचन कर सामने आ रही है लेकिन आफ़ताब के पर्वार का यू लापता होना उनका किसी भी मामले में कोई बायान बाजी न करना पुलिस के सामने न आ आना इस पूरे प्रकरण को और भी संदिक्द बना रहा नबती ओनलाइन थी रिपोर्ट